नमस्कार, sanskriti pcs के इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है प्राची मिश्रा। चलिए देख लेते हैं आज के प्रमुख मुद्दों पर जिन पर हम विस्तार से चर्चा करने वाले हैं। और जैसे कि मैंने आपको बताया कि नंबर ऑफ जो हमारे करंट अफेयर्स हैं उनको मैंने बढ़ा दिया है ताकि आपका जो एग्जाम है उसके हर एक प्रोस्पेक्ट से ये कवर हो सके। चलिए सबसे पहले हम बात करेंगे आयरलैंड के प्रधानमंत्री के बारे में। तो किसे बनाया गया है? साइमन हैरिस को हाल ही में आयरलैंड का प्रधानमंत्री बनाया गया है और ये अभी तक के आयरलैंड के सबसे कम उम्र के प्रधानमंत्री नियुक्त किए गए हैं। ठीक है, इसलिए ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। बात कर लेते हैं आयरलैंड की, तो यह उत्तर पश्चिमी यूरोप में स्थित देश है। तो यूरोप का कैसा देश है ये? उत्तर पश्चिमी देश है। चलिए, आयरलैंड के सबसे युवा प्रधानमंत्री हैं जैसे मैंने बताया आपको। आगे बात कर लेते हैं थोड़ा सा आयरलैंड के बारे में। तो यह उत्तर पश्चिमी यूरोप में स्थित है और इसकी सीमा जो लगती है वो उत्तरी आयरलैंड से ही इसकी सीमा जो है वो टच होती है। यहाँ आप मैप में देख सकते हो, ये है आपका आयरलैंड, ठीक है। और इसकी सीमा जो टच होती है वो किससे टच होती है? नॉर्दर्न आयरलैंड से टच होती है, जो कि आपका क्या है, यूनाइटेड किंगडम का हिस्सा है वर्तमान में। आगे बात कर लेते हैं इसकी राजधानी की। तो राज, राजधानी इसकी डबलिन है आपकी, और यहाँ पर जो मुद्रा चलती है वो यूरो चलती है। ठीक, तो यहाँ पर आप देखोगे सिर्फ इसकी जो एक लैंड बाउंड्री है वो किससे टच कर रही है? नदरन जो आपका आयरलैंड है जो कि यू के का पार्ट है उससे टच हो रही है, वरना बाकी आप देखो तीन साइड ये किससे घिरा हुआ है? समुद्र से घिरा हुआ है। अटलांटिक ओशियन इसके तीनों साइड स्थित है। तो यहाँ पे आपको आयरलैंड के बारे में पता चल गया। चलिए आगे बात कर लेते हैं H D F C bank के बारे में। तो ये पहला प्राइवेट बैंक बन गया है क्योंकि इसने कवर द्वीप यहाँ पर लक्षद्वीप में स्थित है, वहां पे अपनी एक शाखा ओपन करी है और ऐसा करने वाला ये पहला प्राइवेट बैंक है। थोड़ा सा बात कर लेते हैं H D F C bank के बारे में। तो इसकी स्थापना नाइनटीन नाइंटी फोर में की गई थी। कब? नाइनटीन नाइंटी फोर में की गई थी। और इसका जो हेडक्वार्टर या मुख्यालय की यदि मैं बात करूं तो वो आपका मुंबई में स्थित है। ठीक है, अब बात करेंगे हम डिटेल में किसके बारे में, लक्षद्वीप के बारे में, क्योंकि जब से प्रधानमंत्री लक्षद्वीप गए हैं ये बहुत चर्चा में आ गया था। मालदीव लक्षद्वीप का आपने मैटर सुना ही था। तो अब बात करेंगे हम लक्षद्वीप के बारे में और डिटेल में जानेंगे कितने द्वीप हैं, इसका स्क्वायर फीट क्या है, आबादी यहाँ की कितनी है, हर एक चीज। देखिए जो मलयालम और संस्कृत में है इसको कहते हैं कि एक लाख का जो द्वीप समूह है उसको हम क्या कहते हैं, लक्षद्वीप या लखद्वीप बेसिकली। ठीक है, यानी कि एक लाख द्वीपों का जो समूह है उसको हम लक्षद्वीप कहते हैं। यह अरब सागर में भारत के दक्षिणी पश्चिमी तट पर स्थित है। कहां पर स्थित है? दक्षिणी पश्चिमी तट पर स्थित है। ठीक है, यदि मैं बात करूं यहां पर टोटल द्वीप कितने हैं तो छत्तीस आपको यहां पर द्वीप देखने को मिलेंगे और इसका जो टोटल आपका क्षेत्रफल हो जाता है वो बत्तीस वर्ग किलोमीटर हो जाता है। कितना? बत्तीस वर्ग किलोमीटर। ठीक है, इसलिए ये इंपॉर्टेंट हो जाता है।
चलिए, तो यहाँ पर कितने द्वीप समूह है? छत्तीस है और इसका क्षेत्रफल टोटल बत्तीस वर्ग किलोमीटर है, जैसा कि यहाँ मेंशन है। बात कर लेते हैं अब जनगणना की, तो दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार यहाँ पे जो आबादी बताई जा रही है वो आपकी बताई जा रही है चौसठ हजार चार सौ तिहत्तर लोग रहते हैं। और यहाँ पे जो आबादी है वो मोस्टली आपकी मुस्लिम आबादी हो जाती है और उसमें भी तिरानवे परसेंट से जो अधिक आबादी है वो स्वदेशी है, ठीक, जिनमें मुस्लिम धर्म के सुन्नी संप्रदाय के जो सफ़ी पंथ से संबंधित लोग हैं वो निवास करते हैं यहाँ पर। आगे बात कर लेते हैं लक्षद्वीप की कुल जनसंख्या में अनुसूचित जनजातियों की जो जनसंख्या है वो लगभग चौरानवे पॉइंट पाँच परसेंट यहाँ पर निवास करती है, जो कि अनुसूचित जाति की श्रेणी में आ जाती है। लक्षद्वीप समूह को कई समूहों में बांटा गया है, बेसिकली तीन यहाँ पर आपको समूह पता चलेंगे। यदि मैं उत्तर में बात करूँ तो इसको अमिन दीवी समूह कहते हैं, जिसमें पांच बसे हुए द्वीप शामिल हैं, यहाँ पर लोग रहते हैं, ये बसे हुए द्वीप हैं। इसके बाद केंद्र में यदि बात की जाए तो यहाँ पर लैकाडिव द्वीप समूह है, जिसमें चार आबाद हैं और बारह निर्जन द्वीप है, यानी कि चार पर लोग निवास करते हैं और बारह द्वीप ऐसे हैं जो कि निर्जन है, यहाँ पर लोग नहीं रहते हैं। इसके बाद आ जाता है दक्षिण में मिनिकॉय समूह, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है भारत के लिए स्ट्रेटेजिकली और व्यापार से रिलेटेड, ठीक है। तो यहाँ पर मिनिकॉय द्वीप समूह है जिसमें एक आबाद है, यानी कि एक जहाँ पर लोग निवास कर रहे हैं, और एक निर्जन द्वीप समूह शामिल है। यहाँ पर भारत, आप देखोगे जो मिलिट्री एयरबेस बनाया जा रहा है इंडिया का, और यहाँ पर मिनिकॉय द्वीप समूह से जो हमारी कनेक्टिविटी है उसको बिल्ड किया जा रहा है। तो स्ट्रेटेजिकली जो दक्षिण में हमारा मिनिकॉय द्वीप समूह है ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। चलिए भारत के लिए आगे बात करेंगे। भारत का जो सबसे छोटा केंद्र शासित प्रदेश है वो भी हमारा क्या हो जाता है, लक्षद्वीप हो जाता है। और कोलकली और परिचिकली लक्षद्वीप के दो लोकप्रिय लोक कला रूप हैं। अगत्ती द्वीप पर स्थित अगत्ती हवाई अड्डा लक्षद्वीप का एकमात्र हवाई अड्डा हो जाता है। और लक्षद्वीप में सबसे अधिक बोली जाने वाली जो भाषा है वो मलयालम और जेसेरी तथा महल, ये तीन भाषा यहाँ बोली जाती है। लक्षद्वीप में पाए जाने वाले वृक्ष कौन से हैं? तो कैसुरीनास, इमली, उष्णकटिबंधीय बादाम यहाँ पर होता है, पंडानी होता है, केला होता है और सुपारी सबसे अधिक यहाँ पर पाया जाता है और उत्पादित किया जाता है। आगे बात कर लेते हैं थेंगा लक्षद्वीप में आर्थिक महत्व की एकमात्र फसल है जो यहाँ पर इकोनॉमी इनको देती है, जिससे इन्हें पैसा प्राप्त होता है। पिट्टी द्वीप को एक पक्षी अभ्यारण्य घोषित किया गया है और यह लक्षद्वीप का एकमात्र संरक्षित क्षेत्र है। तो पूरी लक्षद्वीप के बारे में यहाँ पे आपको डिटेल मिलेगी। फिर नाइन डिग्री चैनल मिनिकॉय द्वीप समूह से लक्षद्वीप को अलग करता है और आठ डिग्री चैनल लक्षद्वीप समूह को मालदीव से अलग करता है। तो दो यहाँ पर चैनल्स हो जाते हैं, एक नाइन डिग्री और एक एट डिग्री। एट डिग्री किसको किसको अलग करता है? लक्षद्वीप को मालदीव से, और वही नाइन डिग्री किसको अलग करता है? मिनिकॉय को लक्षद्वीप से। चलिए अब आगे बात कर लेते हैं हम मानव अंतरिक्ष उड़ान का अंतर्राष्ट्रीय दिवस, जो कि आज प्रत्येक वर्ष मनाया जाता है।
इंपॉर्टेंस क्या है, क्यों मनाते हैं? तो बारह अप्रैल को प्रतिवर्ष हम इसलिए मनाते हैं ताकि जितने भी हमारे एस्ट्रोनॉट हैं जो वहां पर गए हैं, इसके लोगों को प्रोत्साहित किया जाए, उन्हें एक जो श्रद्धांजलि होती है वो भी प्रस्तुत की जाए। आगे बात करते हैं तो बारह अप्रैल को पूरे विश्व में मानव अंतरिक्ष उड़ान का अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया जाता है। इस अवसर पर मानव की अंतरिक्ष में पहली उड़ान को याद भी किया जाता है। संयुक्त राष्ट्र ने सतत विकास के लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए अंतरिक्ष अन्वेषण को महत्वपूर्ण स्थान दिया है और इसके योगदान को पहचानने के लिए वर्ष दो हज़ार ग्यारह में बारह अप्रैल को अंतर्राष्ट्रीय मानव अंतरिक्ष दिवस घोषित किया गया था। ठीक है, तो कब से मनाना शुरू हुआ है? वर्ष दो हज़ार ग्यारह से ये आपका मनाया जा रहा है। आगे बात कर लेते हैं इसमें, यह दिन अंतरिक्ष प्रेमियों को, खगोलविदों को और वैज्ञानिकों को ब्रह्मांड के बारे में जागरूकता पैदा करने, लोगों को जागरूक करने, साथ ही साथ जो एस्ट्रोनॉट आपके गए वापस लौट करके नहीं आए, उनके श्रद्धांजलि के रूप में इसको प्रस्तुत किया जाता है और पता लगाने की जो भविष्य की संभावनाएं हैं खगोल से रिलेटेड, उनके लिए प्रोत्साहित करता है यहाँ पर। ठीक है, अंतरिक्ष में जाने वाले सबसे पहले व्यक्ति जो थे वो आपके रूस के थे, यूरी गार्गिन उनका नाम था और ये वर्ष नाइनटीन सिक्सटी वन में वोस्ताक वन एयरक्राफ्ट से अंतरिक्ष गए थे। ठीक है, वर्ष नाइनटीन सिक्सटी थ्री में रूस की वेलेंटीना तेरेश्कोवा अंतरिक्ष में जाने वाली पहली महिला बनी थी और अंतरिक्ष में जाने वाले पहले भारतीय कौन थे? तो राकेश शर्मा जी थे। ठीक, नाइनटीन एटी फोर में अंतरिक्ष में ये गए थे। प्रथम भारतीय महिला अंतरिक्ष यात्री की बात की जाए तो नाइनटीन नाइंटी सेवन में आपकी कल्पना चावला गई थी। ये प्रथम भारतीय महिला थी जिन्होंने अंतरिक्ष में कदम रखा था। और आप सभी को पता हो कि भारत का जो मानव मिशन है वो कब जाना है, तो आपका दो हज़ार पैंतीस तक जो मानव मिशन है और एक स्टेशन है अंतरिक्ष स्टेशन, वो स्थापित करने की बात की जा रही है। तो देखिए ये कब तक सफल होता है, क्योंकि हमें दो हज़ार तीस से दो हज़ार पैंतीस के बीच में मानव को अंतरिक्ष पर भेजना है, जो कि तीन लोग उसके लिए डिसाइड भी कर लिए गए हैं, जो हमारा अंतरिक्ष का मानव मिशन है और हमें अपना भारत का जो ए, स्टेशन है उसको भी बिल्ड करना है। तो उसको भी हम देखेंगे कि कहाँ तक कितना सफल हो पाता है। ठीक है, आगे बात कर लेते हैं अब हम शक्ति उत्सव की। तो बेसिकली क्या है ये शक्ति उत्सव? ये संगीत नाटक अकादमी द्वारा नौ से सत्रह अप्रैल तक शक्ति उत्सव का आयोजन किया जाता है और यह संगीत और नृत्य का बेसिकली उत्सव होता है। इसका आयोजन कौन करता है? तो कला प्रवाह श्रृंखला के तहत मंदिर परंपराओं को देश में पुनर्जीवित रखने के लिए किया जाता है। जो हमारे देश में मंदिर हैं, जो हमारी पुरानी प्रथाएं हैं, इसके लिए हम इसको क्या है सेलिब्रेट करते हैं बेसिकली। आगे बात करते हैं, इस उत्सव का आयोजन देश के सात अलग अलग शक्तिपीठों में किया जाता है। और शक्तिपीठ किसको कहा जाता है? कहते हैं कि जहां पर आ, माता के अंग गिरे थे उसको हम शक्तिपीठ बोलते हैं। तो कहाँ कहाँ पे है ये शक्तिपीठ? सबसे पहले गुवाहाटी का जो कामाख्या मंदिर है असम में स्थित है, यहाँ पर मनाया जाता है। कोल्हापुर का जो महालक्ष्मी मंदिर है महाराष्ट्र में, वहां मनाया जाता है। कांगड़ा का ज्वालामुखी मंदिर हिमाचल प्रदेश में, यहाँ पर सेलिब्रेट होता है। उदयपुर का त्रिपुर सुंदरी मंदिर त्रिपुरा में है। बनासकांठा का अंबाजी मंदिर गुजरात में, देवघर का जय दुर्गा शक्तिपीठ झारखंड में और उज्जैन का शक्ति मां हरिसिद्ध मंदिर मध्य प्रदेश में, यहाँ पर ये सेलिब्रेट किए जाते हैं और ये शक्तिपीठ हैं।
आगे बात कर लेते हैं राष्ट्रीय ताप विद्युत निगम लिमिटेड का बालिका सशक्तिकरण मिशन। यदि इस मिशन की बात की जाए तो इसके तहत क्या किया जा रहा है, महिलाओं को सशक्त बनाने के लिए जो समर्स होते हैं उनके एक महीने के लिए एक प्रशिक्षण कार्यक्रम दिया जाता है और उनको सशक्त बनाया जाता है। और इसको शुरू किसने किया था, तो एन टी पी सी ने इसको शुरू किया था। आगे बात कर लेते हैं इसके तहत जो नया संस्करण आया है यह अब बयालीस चिन्हित स्थानों पर चलाया जाएगा और इसके तहत लगभग जो तीन हजार समाज के ऐसे बच्चे हैं जो एक तरीके से वंचित वर्ग से रिलेटेड हैं उनको इसमें जोड़ा जाएगा, जो मेधावी बच्चे हैं। और अब जब इन बच्चों को इसमें जोड़ लिया जाएगा तो इससे लाभान्वित होने वाले बच्चों की संख्या आपकी दस हजार होने वाली है। ठीक, आगे बात कर लेते हैं इस मिशन की कब शुरू हुआ था, तो दो हज़ार अठारह में आपका बालिका सशक्तिकरण मिशन एन टी पी सी द्वारा शुरू किया गया था। इसका उद्देश्य भारत सरकार का जो बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ प्रोग्राम है उसके तहत इसको लाया गया था, पहल के अनुरूप था और लड़कियों की अवसरों की क्षमता को बढ़ाना इसका उद्देश्य और लैंगिक जो असमानता है उसको कम करना था। यह मिशन गर्मी की छुट्टियों के दौरान चलाया जाता है और यह एक महीने की कार्यशाला होती है जिसमें उनके सर्वांगीण उत्थान का प्रयास किया जाता है कि वो नई नई चीज़ें सीखे, ऐसे स्किल सीखे जो कहीं ना कहीं उनको आगे जा करके अपने पैरों पर खड़ा होने में मदद करे। हम कंप्यूटर सीखते हैं, सिलाई कढ़ाई, कई लोग अपनी जो ड्रीम चीज़ें हैं लाइक डांस जिनको अच्छा लगता है वो डांस भी सीखते हैं समर कैंप्स में, साथ ही साथ मेहंदी लगाना, ब्यूटिशियन का कोर्स, सिलाई कढ़ाई, ये सारी चीज़ें सिखाई जाती है ताकि वो आगे चलकर इसका यूज़ कर सके। ठीक, चलिए आगे बात कर लेते हैं राष्ट्रीय ताप विद्युत निगम लिमिटेड के बारे में। तो बेसिकली इसकी स्थापना आपकी नाइनटीन सेवेंटी फाइव में हुई थी, मुख्यालय इसका नई दिल्ली में पड़ता है और यह विद्युत मंत्रालय के अंतर्गत एक महारत्न श्रेणी की कंपनी है। ठीक, यह भारत की सबसे बड़ी विद्युत कंपनी कही जाती है। आगे बात करते हैं पीटर हिग्स, ये किससे संबंधित थे और इनका निधन हो गया है तो इनको हम जरूर जानेंगे। ये ब्रिटिश भौतिकी विज्ञानी थे, इनका नाम था पीटर हिग्स और वर्ष नाइनटीन ट्वेंटी नाइन में इनका जन्म हुआ था, कहाँ पर, ब्रिटेन में। ठीक, इनके द्वारा हिग्स बोसोन पार्टिकल और गॉड पार्टिकल की खोज की गई थी और ये नोबेल प्राइज दिया गया था इनको भौतिकी में वर्ष दो हज़ार तेरह में, इसीलिए हमारे लिए ये इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। आगे बात करेंगे हिग्स बोसोन पार्टिकल की। ये उन्नीस सौ साठ के दशक के वैज्ञानिक हैं और इनके द्वारा एक क्वेरी थी या एक खोज की गई थी कि ब्रह्मांड आखिर किस चीज से बना हुआ है। चार जुलाई दो हज़ार बारह को हिग्स बोसोन कण के अस्तित्व में होने की पुष्टि की गई और यह एक ऐसा कण है जिसकी आंतरिक संरचना किसी को नहीं पता है, यह कैसे बना है। इसी कण से ब्रह्मांड का डी एन ए भी आ, कहते हैं बना है और ब्रह्मांड इसी से बनाया गया है। ठीक है, गॉड पार्टिकल्स की खोज से भारत में क्या योगदान रहा है, तो हिग्स बोसोन का हिग्स ब्रिटिश भौतिकी शास्त्री पीटर हिग्स के नाम पर पड़ा है और वही बोसोन भारतीय वैज्ञानिक सत्येंद्रनाथ बोस का जो नाम है वो माना जाता है कि इन्होंने इस पे कार्य किया था।
गगनदीप कंग को John Dirks Canada Gairdner Global Health Award, इसके बारे में बात करेंगे। बेसिकली ये है कौन? तो ये जो अवार्ड दिया जाता है ये दिया जाता है बच्चों में जो अंग रोग, जो आंत रोग है उन पर शोध करने के लिए और स्वास्थ्य नीति में जो महत्वपूर्ण योगदान देते हैं, बढ़ावा देते हैं, उसके लिए ये दिया गया है गगनदीप कंग को, जो कि भारत की है। Gagandeep Kang Bill and Melinda Gates Foundation में एंट्रिक डायग्नोस्टिक जीनोमिक्स महामारी विज्ञान की निदेशक हैं। आगे बात कर लेते हैं इसमें क्या है यह अवार्ड। तो यह अवार्ड गेडनर फाउंडेशन द्वारा दिया जाता है और स्वास्थ्य असमताओं को समान करने वाले लोगों को स्वस्थ और कल्याण के लिए कार्य करने वाले जो व्यक्ति हैं उनको प्रदान किया जाता है। ठीक है, आगे बात कर लेते हैं हम अंत में अपने क्वेश्चन की। क्वेश्चन क्या है कि निम्नलिखित में से लक्षद्वीप में शाखा खोलने वाला पहला निजी बैंक यानी कि प्राइवेट बैंक कौन सा है आपका? आई सी आई सी आई या फिर H D F C, Axis bank या फिर कोटक महिंद्रा बैंक। इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि पहला है, इसने यहाँ पर शाखा खोली है, तो कई बार आपसे ऐसे क्वेश्चन पूछ लेते हैं जो फैक्चुअल होते हैं। ठीक है, तो आप सभी इसका आंसर जरूर दीजिएगा कमेंट बॉक्स में। मिलती हूँ नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद। लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।